Hi welcome to my channel. इस वीडियो में सॉल्व करेंगे question no. 1 और question no. 1 में ऑलमोस्ट 15 पार्ट्स हैं। ओके, तो ये सारे क्वेश्चंस का निकालना हमें क्या है, square root निकालना है। तो जब हम निकालेंगे यहाँ पर square root तो हम यूज करेंगे लॉन्ग डिवीजन मेथड। क्यों? क्योंकि लॉन्ग डिवीजन मेथड सिंपल है, उसमें सोचना नहीं पड़ता, हमें ये नहीं पता करना पड़ता कि ये नंबर जो है किससे कटेगा किससे नहीं कटेगा। उसे डायरेक्टली हमें जो प्रोसेस है उसको अप्लाई करना होता है और हमारा आंसर आ जाता है। तो दैट वुड बी ईजियर। तो चलिए हम सॉल्व करते हैं फर्स्ट। तो हमें निकालना है square root of this number, means this is a rational number. तो हम क्या करेंगे, तो हम लिख लेंगे यहाँ पर कि square root of 441 upon 961 equal to. तो क्या करेंगे, हम दोनों का अलग अलग पहले निकाल लेंगे square root by long division method. तो पहले निकालते हैं 441 का, यहाँ से पेयर बनाते हैं, ये पेयर बन गया, ये बन गया, अब 2 से चला जाएगा ये, 2 2 जा 4, तो कैंसिल आउट हो गया यहाँ पर, और ये 4 1 उतरेगा यहाँ पर, और ये 2 2 क्या हो गया 4, मीन्स 1 से चला जाएगा, 1 से चला जाएगा बिल्कुल। तो 1 1 जा 1 और 1 4 जा 4, कैंसिल आउट हो गया। मतलब कि पहली बार गया था 2 से और दूसरी बार 1 से, मीन्स 21 होगा इसका square, square root. ओके, मतलब इसको लिख सकते हैं पहले हम ऐसे, square root of 441 upon square root of 961। यहाँ पर, अ, अंडर रूट ऑफ 441 को लिखेंगे यहाँ पर 21 अपान, इसका भी निकालना है, चलिए इसको निकाल लेते हैं। तो 961, तो यहाँ पर ये पेयर बनेगा यहाँ पे और ये बच गया, तो यहाँ बनेगा 3 से पहले जाएगा 3 3 जा 9, कैंसिल आउट हो गया 61, और ये 6 हो गया, फिर 1 से जाएगा 1 टाइम्स में, तो 1 1 जा 1, 1 6 जा 6, कैंसिल आउट हो गया। ओके, तो यहाँ पहली बार गया था 3 से, तो 3 रहेगा आंसर हमारा, फिर 1 आएगा, फिर 1 आएगा, मतलब कि thirty one, 31 is the square root of 961, means यहाँ पे लगेगा 31। अब यहाँ पे देखिए 21 और 31 में कोई कॉमन फैक्टर नहीं है, तो बिल्कुल ही यही आपका आंसर हो गया। ओके, चलिए चलते हैं सेकंड। तो हमारा सेकंड है three twenty four, three hundred twenty four upon eight hundred forty one. तो हमें निकालना है square root of 324 upon 841। तो इतना इक्वल टू होता है अंडर रूट ऑफ, मतलब कि हम इंडिविजुअली कर रहे थे यहाँ पर 324 अपान अंडर रूट ऑफ, ये नीचे हो जाएगा 841। तो अलग अलग हम निकाल कर क्या करेंगे, वैल्यू पुट करेंगे, numerator में numerator का और denominator में denominator का, फिर वैल्यू आ जाएगा। तो यहाँ पे करते हैं 324 का, यहाँ पर पेयर बनेगा ट्वेंटी फोर का, यहाँ पर थ्री का भी बनेगा एक, तो थ्री में जाएगा कैसे, वन से जाएगा बिल्कुल, वन वन जब वन, तो यहाँ बचेगा टू और ट्वेंटी फोर उतार लेंगे, यहाँ वन ऐड करेंगे टू मिलेगा। अब यहाँ देखिए टू का टेबल पढ़िए, यहाँ से एट से मेरे ख्याल चले जाना चाहिए, तो एट से ले जाएंगे हम, एट एट जा सिक्सटी फोर का फोर, सिक्स कैरी ओवर एंड एट टू जा sixteen and sixteen and six twenty two, cancel हो गया। मीन्स पहली बार गया था वन से, दूसरी बार गया था एट से, मीन्स ये आ गया ऊपर वाला eighteen square root, means eighteen is the square root of three hundred twenty four. अब निकालेंगे एट हंड्रेड फोर्टी वन का, तो यहाँ निकाल लेते हैं, यहाँ पर बनेगा और ये एट आपका सिंगल रहेगा। यहाँ पर अब जाएगा थ्री से नहीं जा पाएगा, टू से जाएगा, तो टू प्लस टू, टू टू जा फोर हो जाएगा, यहाँ बचेगा फोर, फिर फोर्टी वन हम उतार लेंगे, यहाँ पर टू टू फोर हो जाएगा। अब ये जाएगा नाइन से, प्लस नाइन, नाइन नाइन एटी वन का वन, एट कैरी ओवर, नाइन सिक्स जा, नाइन, नाइन फोर जा थर्टी सिक्स एंड एट फोर्टी फोर, कैंसिल हो गया। मतलब कि पहली बार गया था दो से, दूसरी बार नाइन से, मीन्स ट्वेंटी नाइन आ गया, यहाँ लिखेंगे ट्वेंटी नाइन। अब एटीन और ट्वेंटी नाइन में कोई काउंट फैक्टर नहीं है, तो बिल्कुल यही आपका आंसर हो गया। ओके, चलिए चलते हैं आप नेक्स्ट थर्ड। थर्ड आपका है एक mixed fraction four whole twenty nine upon forty nine. अब ये जो नंबर है, अभी पहले इसको हमें करना पड़ेगा कन्वर्ट पहले एक rational number में, मतलब कि इम्प्रॉपर rational number में करना पड़ेगा कन्वर्ट। तो इसके लिए क्या करते हैं, हमें पहले इसमें मल्टीप्लाई करना होता है और यहाँ पर जो भी आता है रिजल्ट उसमें ऐड कर देना होता है। तो फोर्टी नाइन फोर जा करेंगे, फिर ऐड कर देंगे ट्वेंटी नाइन में, मीन्स इसको लिख सकते हैं हम इस तरीके से forty nine into four plus twenty nine whole upon forty nine, ऐसा आप डायरेक्टली लिख सकते हैं। मतलब कि यहाँ पर क्या हो जाएगा, फोर नाइन जा थर्टी सिक्स का सिक्स, थ्री का one, four five sixteen, sixteen and three nineteen plus twenty nine upon forty nine. Add कर लेंगे तो मिलेगा आपको सिक्स नाइन फिफ्टीन का फाइव, वन कैरी ओवर, नाइन और टू इलेवन और वन, ट्वेल्व का two and one carry over and one two, two two twenty five upon forty nine. तो आप तो इसका जानते ही हैं, इसका square root निकालने की जरूरत नहीं है। तो हम यहाँ पर निकालेंगे, सो यहाँ पे square root of four whole twenty nine upon forty nine is equal to square root of two twenty five upon forty nine. So we know that square root of two twenty five is fifteen, fifteen upon, यदि आपको नहीं पता होगा तो तुरंत क्या करिएगा, लॉन्ग डिवीजन मेथड से तुरंत कैलकुलेट कर लीजिएगा। और फोर्टी नाइन का होता है seven, definitely this is the answer. Okay, चलिए नेक्स्ट चलते हैं।
तो नेक्स्ट है फोर, यह क्वेश्चन दिया हुआ है two whole fourteen upon twenty five. तो यहाँ पे क्या करना होगा, square root निकालने के लिए बस इसको पहले कन्वर्ट करिए इम्प्रॉपर fraction में। तो यहाँ पर क्या करेंगे, कैसे कन्वर्ट करेंगे, 25 से 2 मल्टीप्लाई करिए, 14 ऐड करिए, तो 25 टू जा 50, 50 एंड 14 64 अपान 25। अब यहाँ पर हम अलग अलग निकालेंगे, means square root of 64 upon square root of 25। तो 64 का जो होता है square root क्या होता है, 8 होता है, 8 अपान यहाँ पर हो जाएगा 5। This is your answer. या फिर इसको आप ये जो है आंसर है इसको आप mixed fraction में कन्वर्ट कर सकते हैं, जैसे क्योंकि यहाँ पर mixed fraction में दिया हुआ है तो इसको 5 से डिवाइड कर दीजिए, five one five, one whole and three upon five, three बचा है, तो ये mixed fraction आ जाएगा इसका square root. ओके, तो ऐसा भी लिखेंगे तो सही रहेगा, क्योंकि mixed fraction का square root जो है mixed fraction में ही आ रहा है, थोड़ा सा सिमिलर टाइप का दिखेगा तो अच्छा रहेगा। चलिए फिफ्थ, पांचवा है आपका two whole one thirty seven upon one ninety six. तो हमें निकालना है square root of two whole one thirty one thirty seven upon one ninety six. तो पहले हमें क्या करना पड़ेगा, इम्प्रॉपर fraction में कन्वर्ट करिए, मतलब कि one ninety six into two multiply करेंगे इस दोनों में, तो टू सिक्स ज़ा ट्वेल्व का two, one carry over and two eight, two nine जा एटीन एंड वन नाइनटीन का nine, one carry over and two one जा टू और one three, three hundred ninety two आएगा और इसमें ऐड कर देंगे one thirty seven, one thirty seven add कर देंगे और होल अपान में ये वन नाइन्टी सिक्स ही रहेगा। अब यहाँ पर जो है ये ऐड करेंगे कितना मिलेगा, सेवन और टू नाइन और नाइन एंड थ्री ट्वेल्व का two, one carry over and three and one four five, five hundred twenty nine upon one hundred ninety six. अब यहाँ पे अलग अलग का जो हम निकाल लेंगे लॉन्ग डिवीजन मेथड से square root. तो पहले निकालते हैं 529 का, यहाँ पे 29 का पेयर बन गया, यहाँ नहीं बना कोई बात नहीं, यहाँ पर अब 2 से जाएंगे तो two plus two, two to जब फोर हो जाएगा, यहाँ पर माइनस करिए 1 मिलेगा और 29 उतार लेंगे ऐसे ही, और ये टू टू फोर हो गया और 2 हमारा पहली बार गया था। ओके, अब यहाँ पर 3 से चला जाएगा बिल्कुल, थ्री थ्री जा नाइन एंड थ्री फोर जा ट्वेल्व, मतलब कि आ गया आपका 23।
तो 529 का हो गया 23, उसके बाद अब निकालेंगे 196 का। तो 196 का आपको पता होना चाहिए कि 14 होता है, आप चेक भी कर सकते हैं वैसे। ये 96 हो गया, ये 1 है तो 1 प्लस 1 हो करेंगे, मतलब कि 1 से कैसे हो गया 1, 96 बचा और इसमें हो गया ये सॉरी 2 हो गया, ये ऐसा नहीं, ओके यहाँ पर ये 2 आ गया और यहाँ पे जाएगा आपका 3 से, सॉरी 4 से, फोर फोर जा सिक्सटीन का सिक्स, वन कैरी वन, फोर फोर जा एट एंड नाइन, ओके मतलब कि 1 4 आ रहा है। कहने का मतलब कि इसको आप लिख सकते हैं इस तरीके से, square root of 529 upon square root of 196। और यहाँ पे देखिए square root of 526 कितना निकला है, 23 निकला है, यहाँ लिखेंगे 23 upon square root of 196 कितना है, 14 है, तो लिखेंगे 14। दोनों में कॉमन फैक्टर कुछ भी नहीं है, it means this is your answer. चलिए सिक्स्थ वन सॉल्व करते हैं। हमारा क्वेश्चन है 23 होल 26 अपान 121। तो यहाँ पर हमें square root निकालना है 23 होल 26 अपान 121। पहले क्या करिए, इसको आप बदल लीजिए पहले इम्प्रॉपर fraction में। तो कैसे करते हैं, 121 से मल्टीप्लाई कर लीजिए 23 में और 26 ऐड कर लीजिए। तो 23 में 121 मल्टीप्लाई करना है, कितना आएगा, यहाँ से हो जाएगा 3 1 जा 3, 3 2 जा 6 एंड 3 1 जा 3, 2 1 जा 2, 2 2 जा 4 एंड 2 1 जा 2, यहाँ हो जाएगा 3 और 6 2 8 and 4 3 7 and 2, 2783 और इसमें 26 ऐड करना है, मिलेगा आपको 9 8 2 0 1 carry over and 8 and 2, 2809 आएगा। यहाँ लिख लेंगे 2809 होल अपान ये 121। ओके, इसको कर देते हैं इरेज। अब यहाँ पर जो मिल गया हमें, अब यहाँ पर लॉन्ग डिवीजन मेथड का यूज करना है और हमें कैलकुलेट कर लेना है, मतलब कि दोनों को अलग कर देंगे, 2809 whole upon square root of 121। अब यहाँ पर 2809 का क्या होगा, यहाँ पेयर बनेगा और ये पेयर बनेगा, आपका जाएगा 4 से, 5 से चला जाएगा, बिल्कुल करेक्टली 5 से जाएगा पहले, तो 5 5 जा 25, क्या बचेगा 3 बचेगा और 0 9 यहाँ पे उतार लेंगे और 5 5 हो जाएगा 10, पहली बार गया था 5 से, ग्रेट। अब यहाँ पर देखिए 10 3 जा 33 बार में चला जाएगा डेफिनेटली, प्लस 3, 3 3 जा 9 एंड 3 0 0 होगा, 3 1 जा 3, मतलब कि 53 आएगा। इसका मतलब कि इसका square root जो होगा under root of 2809, मतलब two, sorry, 2809 is 53 upon 121 कितना होता है, 11 होता है, आपको पता ही है, इसको निकालने की जरूरत नहीं है। यदि आपको नहीं पता 11 का square है ये, तो आप क्या करिएगा, लॉन्ग डिवीजन मेथड से कैलकुलेट कर लीजिएगा। तो that is your answer 53 upon 11, और कोई भी कॉमन फैक्टर नहीं है दोनों में, तो यही आपका आंसर हो गया।
Okay, the next question. Okay, next is not this one, second मतलब सेवेंथ। ओके, तो आपका क्वेश्चन है 25 whole 544 upon 729। तो पहले इसको कन्वर्ट कर लीजिए इम्प्रॉपर fraction में, तो इतना बराबर क्या ले सकते हैं, 729 को मल्टीप्लाई करेंगे 25 में और इसमें ऐड कर लेंगे, तो 25 9 जो कितना होता है 225 होता है, और 225 का 5 लिखेंगे, 2 कैरी ओवर एंड 25 टू जा 50, 50 एंड, uh, सॉरी 22 कैरी ओवर हो गया, 22 टू जा 50, 50 एंड, uh, 60 70 72, 72 का 2 हो जाएगा, 7 कैरी ओवर एंड 25 7 जा, uh, 175 होता है, 175, और इसमें क्या कर, क्या ऐड करना है 7, तो मिलेगा आपको 175, 182, 182। इसमें ऐड करना है 544 होल अपान ये 729 रहेगा ही रहेगा। तो यहाँ पर हम इसको डाल लेते हैं। ओके, तो यहाँ पर ऐड करने में क्या मिलेगा, देखिए 4 और 5 9 हो जाएगा यहाँ पे, और 4 और 2, ये 4 और 2, 6 एंड 5 एंड 2 7, उसके बाद 1 8 है, 1 8 रख दीजिए ऐसे ही, अपान 729। तो अब इसका निकालना है square root, तो so square root of 25 whole 544 upon 729 is equal to square root of this much, means 18,769 upon 729। अब क्या करना है कि इसका अलग अलग कर लेना है, means square root of 18,769 upon square root of 729। तो यहाँ पर 18,000 का पहले निकालते हैं, 18,769 का square root by long division method. यहाँ पेयर बनाया, ये, ये बना पेयर और ये 1 हो गया, 1 प्लस 1, 1 से जाएगा पहले तो 1 से किस हो गया, यहाँ पर 87 हम उतार लेंगे, यहाँ पर हो गया 2। अब 87 में ले जाना है तो अब देखना पड़ेगा 2 से कितने में जा रहा है, 2 4 जा 8, 4 1 में जा चला जा रहा है, लेकिन 4 से नहीं ले जा पाएंगे तो 3 से ले जाएंगे एक्चुअली। तो 3 3 जा 9 एंड 3 2 जा 6, यहाँ हो जाएगा 17 और 17 में से 9 जाएगा 8, और यहाँ पे बचा 7 1 18 हो गया, और यहाँ पे ऐड कर देंगे मिलेगा आपको 26, 18 हो गया। अब यहाँ से 69 उतार लेंगे यहाँ पर। अब यहाँ पहली बार गया था 1 से, दूसरी बार गया 3 से, और तीसरी बार हम देखें किसे जाएगा, 9 से चला जाएगा, नहीं 9 से नहीं जाएगा, बिल्कुल 7 से चला जाएगा।
ठीक है, तो सेवन से ले जाएंगे, सेवन सेवन फोर्टी नाइन का nine, four carry over, and seven six जा forty two, forty two and four, forty six का six, four carry over, seven two जा fourteen and fourteen and four, eighteen. Great, किस हो गया, मतलब कि तीसरी बार गया था सेवन से, मीन्स ये आ जाएगा one hundred and thirty seven upon seven twenty nine का यदि निकालेंगे तो यहाँ पर निकाल लेते हैं, यहाँ पर बन गया, ये बन गया, तो यहाँ पर चला जाएगा टू से, two plus two, two three, two two जब फोर हो जाएगा यहाँ पर, और ये थ्री माइनस होगा तो मिलेगा, और ट्वेंटी नाइन आ गया यहाँ पर, फिर ये टू टू ऐड करेंगे फोर मिल जाएगा, और अब यहाँ पर जाएगा सेवन से अगेन, ठीक है, तो सेवन से यहाँ ले जाएंगे तो सेवन सेवन जा फोर्टी नाइन का nine, four carry over, and seven four जा twenty eight, twenty eight and four thirty two cancel out, मतलब कि आ गया, पहली बार गया था टू से और दूसरी बार सेवन से, मीन्स ट्वेंटी सेवन आ जाएगा, मतलब कि यहाँ पर लिखेंगे twenty seven and one thirty seven में और ट्वेंटी सेवन में कोई काउंट फैक्टर नहीं है, ठीक है, इसलिए ये इतना ही हमारा क्या हो गया, आंसर हो गया। तो आप सोच रहे हो कि इतना जल्दी जल्दी कैसे कर पा रहे हैं, तो यहाँ पर मैं प्रैक्टिस इतना ज़्यादा, मतलब प्रैक्टिस कर लेंगे तो आप भी कर लेंगे, आपको प्रैक्टिस करने की जरूरत है यदि आप स्लो कर रहे हैं तो। यहाँ पर डिवीजन आपको स्लो यदि आता है तो आपको प्रैक्टिस करना पड़ेगा और आपको पता चल जाएगा कि कैसे करेंगे। Okay, sorry for any interruptions like this. Okay, यहाँ पर आपको जो मिलेगा इसका आप डिवाइड करके जो है mixed fraction में कन्वर्ट कर लीजिएगा। जैसे ये जो मिला हमारा one thirty seven, one thirty seven twenty seven, ये, ये मतलब आंसर हो गया खैर, लेकिन इसको mixed fraction में भी कन्वर्ट कर सकते हैं। चलिए नेक्स्ट करते हैं आप। नेक्स्ट is eight, और एट आपका है seventy five whole forty six upon forty nine. Okay, तो यहाँ पर भी हमें पहले improper fraction में कन्वर्ट करना पड़ेगा, मतलब कि इधर से मल्टीप्लाई कर लीजिए और यहाँ पे ऐड कर लीजिए, तो मिलेगा आपको, अ, seventy five multiplied by forty nine plus forty six whole upon forty nine. अब यहाँ मल्टीप्लाई करेंगे तो क्या मिलेगा, देखिए सेवेंटी फाइव में मल्टीप्लाई करना है फोर्टी नाइन से, तो नाइन फाइव या फोर्टी फाइव का फाइव हो जाएगा, फोर कैरी ओवर, और यहाँ देखिए ऐसे ऐसे मल्टीप्लाई कर लिए, क्रॉस मल्टीप्लाई और ऐड कर दीजिए, नाइन सेवन जा sixty three and four five twenty, मतलब मिल जाएगा हमें थ्री और six two eight, eighty three मिल जाएगा, eighty three and four eighty seven, eighty seven का सेवन हो गया, eight carry over, and, uh, seven four जा कितना होता है twenty eight, twenty eight and eight thirty six, means इतना मिलेगा। और उसमें ऐड कर लेना कितना, फोर्टी सिक्स ऐड कर लेना है, तो मिलेगा आपको सिक्स फाइव इलेवन वन और seven four, uh, eleven one two twelve हो गया, two one carry over, six one seven and three, means मिल जाएगा आपको three thousand seven hundred twenty one add कर, करने पर और अपन फोर्टी नाइन। ठीक है, तो सो हम इसको इरेज कर देते हैं क्योंकि रफ वर्क है ये। तो हम यहाँ पर क्या करेंगे, निकालना हमें है square root of Seventy five whole forty six upon forty nine ये निकालना है आपको। तो पहले इसको हम लिख देंगे इस तरीके से, मीन्स, uh, इम्प्रॉपर fraction में three thousand seven hundred twenty one upon forty nine. तो हम इसको अलग अलग लिख देंगे फिर यहाँ पर three seven two one upon square root of forty nine. Great. अब यहाँ पर हम निकालेंगे लॉन्ग डिवीजन मेथड से थ्री सेवन टू वन का पहले, तो यहाँ पर जो है डबल पेयर बना, यहाँ पर यहाँ बन गया। अब यहाँ पर हम पहले सिक्स से ले जाएंगे, डेफिनेटली चला जाएगा, सिक्स सिक्स जा थर्टी सिक्स, यहाँ बचेगा वन ट्वेंटी वन, सिक्स सिक्स हो गया ट्वेल्व। अब एक बार जाएगा बिल्कुल, एक बार मिल जाएगा तो वन वन जा वन, वन टू जा टू एंड वन, कैंसिल हो गया। मतलब कि पहले बार गया था सिक्स से, दूसरी बार गया था वन से, सिक्सटी वन। तो यही इसका आ गया square root sixty one upon forty nine का होता है, आप जानते हैं सेवन होता है, इसमें कुछ करना नहीं है, आप फैक्टराइजेशन मेथड समझ सकते हैं यहाँ पर, या फिर आपको याद होगा ये। तो sixty one upon seven is your answer for this question. Okay, तो सॉल्व करते हैं question no. वन का नाइन्थ पार्ट। तो यहाँ पर दिया three whole nine hundred forty two upon two thousand two hundred nine. तो यहाँ पर पहले आप इसको इम्प्रॉपर fraction में कन्वर्ट करिए, तो three into this means three nine जा ट्वेंटी सेवन का सेवन हो जाएगा, और थ्री जो जीरो होगा तो ट्वेंटी सेवन ही हो जाएगा, थ्री टू जा सिक्स एंड थ्री टू जा सिक्स। इतना में ऐड करना होगा nine hundred forty two, nine hundred forty two upon ये उतना ही रहेगा टू थाउजेंड टू हंड्रेड नाइन। मतलब क्या मिल जाएगा यहाँ पर ऐड करिए तो nine seven and two nine हो जाएगा यहाँ पर, और four and two six and nine and six fifteen का five one carry over and six one seven mean seven thousand five hundred sixty nine whole upon ये हो जाएगा टू थाउजेंड टू हंड्रेड नाइन। अब हमें निकालना है so square root of this number three whole nine hundred forty two upon two thousand two hundred nine equal to हो जाएगा square root of, अब इसी को कन्वर्ट कर लेंगे पहले इम्प्रॉपर fraction में, मतलब इतना रख लेंगे यहाँ पर, मिलेगा seven thousand five hundred sixty nine upon two thousand two hundred nine. Means यहाँ पे अलग अलग कर लेंगे तो मिलेगा हमें seven thousand five hundred sixty nine upon square root of two thousand two hundred nine. तो पहले हम निकाल लेते हैं इसका square root, तो ये हुआ seven thousand five hundred sixty nine का लॉन्ग डिवीजन मेथड से। तो यहाँ बचेगा पेयर, यहाँ बनेगा पेयर, और ये एट से पहले बजाएगा तो plus eight, eight eight sixty four, sixty four का सिक्सटी फोर यहाँ हो गया, फाइव में से फोर जाएगा वन एंड सेवन में से सिक्स जाएगा वन, यहाँ हो गया सिक्सटी नाइन। अब एट एट हो गया सिक्सटीन। ओके, अब यहाँ पर ले जाएंगे हम सेवन से चला जाएगा बिल्कुल, बिल्कुल सेवन चला जाएगा। ओके, तो यहाँ पे हो जाएगा सेवन सेवन फोर्टी नाइन का nine, four carry over and seven six forty two and four forty six का one and seven seven, sorry seven seven and four eleven, correct cut गया यहाँ पे, मतलब मिल गया हमें एट्टी सेवन। ये एट पहली बार, दूसरी बार सेवन से, मीन्स आ गया हमारा एट्टी सेवन अपान, इसका निकालेंगे टू टू जीरो नाइन का, और यहाँ पर भी पेयर बनाएंगे, ये नाइन का, फिर ये जीरो नाइन का हो गया, टू टू का हो गया। अब यहाँ पर जाएगा पहले फोर से, फोर प्लस फोर, सिक्सटीन हो जाएगा यहाँ पर, और ये मिलेगा सिक्स जीरो नाइन, सॉरी, अब यहाँ पर ऐड कर लेंगे, मिलेगा आपको एट, और यहाँ से जाएगा एट सेवन या फिफ्टी सिक्स होता है, तो सेवन चला जाएगा बिल्कुल, प्लस सेवन, सेवन सेवन फोर्टी नाइन का nine, four carry over and seven eight जा fifty six and four sixty, start हो गया। मीन्स पहली बार गया था फोर से और दूसरी बार गया सेवन से, मिल मिल गया आपको forty seven, means eighty seven upon forty seven is your answer, क्योंकि इसमें कुछ काउंट फैक्टर नहीं है तो कुछ कटा नहीं सकते, simply this is your answer. Okay, now the tenth part, ये आपका क्वेश्चन है three whole three hundred thirty four upon three thousand twenty five. पहले आप, आप इसको कन्वर्ट कर लेंगे इम्प्रॉपर fraction में, तो थ्री से मल्टीप्लाई कर लीजिए, थ्री फाइव जा फिफ्टीन का five one carry over and three to जा six and one seven and three zero होगा एंड थ्री थ्री जा नाइन, इतना में ऐड करना होगा three hundred thirty four whole upon, ये मिलेगा आपको थ्री जीरो टू फाइव। यहाँ पर ऐड कर लीजिए, मिलेगा आपको five four nine and seven three ten का zero one carry over and three and one four हो जाएगा, और ये नाइन तो नाइन ही रहेगा, अपान ये हो जाएगा थ्री थाउजेंड ट्वेंटी फाइव। तो अब हमें निकालना है so square root of three whole three hundred thirty four upon three thousand twenty five equal to square root of, इसको हम कन्वर्ट कर लेंगे पहले improper fraction में, मतलब इस तरीके से nine thousand four hundred nine whole upon three thousand twenty five. तो यहाँ पर अलग अलग कर लेंगे, फिर से nine thousand four hundred nine upon square root of three thousand twenty five. तो अब पहले करेंगे हम नाइन थाउजेंड फोर हंड्रेड नाइन का by long division method square root, यहाँ पर बना, यहाँ बना, तो ये जाएगा पहले एट से, सॉरी नाइन से चला जाएगा बिल्कुल, तो नाइन नाइन जा एटी वन, यहाँ हो जाएगा थ्री और ये बचेगा वन थर्टीन जीरो नाइन, यहाँ पे हो जाएगा एटीन। नाउ एटीन हो गया, तो अब यहाँ पे जाएगा कितने से, सेवन चला जाएगा बिल्कुल डेफिनेटली। ये जो सेवन से मैं पता कर रहा हूँ ना, ये चेक कर पाएंगे आप, एटीन का टेबल पढ़िएगा, एटीन का टेबल कि देखिएगा कि वन थर्टी कितनी बार में आ रहा है, तो एटीन सेवन जो होता है वन ट्वेंटी सिक्स, तो बिल्कुल इसे कम है इसीलिए सेवन चला जाएगा। That is the way to check. Okay, seven seven forty nine का नाइन हो गया, four carry over and seven eight जा fifty six and four sixty का zero, six carry over, seven six and six thirteen हो गया, किस हो गया, मतलब नाइन्टी सेवन आ गया, मतलब कि यहाँ पे हो जाएगा नाइन्टी सेवन अपान, अब हमें निकालना पड़ेगा थ्री थाउजेंड ट्वेंटी फाइव का भी, तो यहाँ पर देखिए पेयर बन रहा है, यहाँ पेयर बन गया, तो ये जाएगा आपका फाइव से पहले, फाइव है ट्वेंटी फाइव, यहाँ हो गया फाइव और ये ट्वेंटी फाइव बच गया। अब यहाँ पर देखिए, सॉरी ये, तो अब यहाँ पर क्या करेंगे, फाइव फाइव ऐड कर लीजिए, टेन मिल गया। अब यहाँ पर ले जाना पड़ेगा आपको फाइव से, तो फाइव फाइव या ट्वेंटी फाइव का five two carry over and five zero zero तो टू हो जाएगा, फाइव हो जाए फाइव, कैंसिल आउट हो गया, मतलब कि पहली बार गया था फाइव से, दूसरी बार फाइव से गया, मतलब कि ये एक्चुअली फिफ्टी फाइव का ही square है, थ्री थाउजेंड ट्वेंटी फाइव। तो this is your right now, this is your answer. Okay, अब करते हैं ट्वेल्थ, सॉरी इलेवन, इलेवन है आपका twenty one whole two thousand seven is two thousand seven hundred ninety seven upon three thousand three hundred sixty four. तो पहले इसको बदल लेंगे इम्प्रॉपर fraction में, मतलब ट्वेंटी वन से पहले मल्टीप्लाई करेंगे इसमें थ्री थाउजेंड थ्री हंड्रेड sixty four में मल्टीप्लाई कर लेंगे ट्वेंटी वन से, तो वन फोर जा four, one six and three and three, two four जा एट एंड टू और सिक्स जा ट्वेल्व का टू वन करीब एंड थ्री टू जा six and seven seven and two three जा सिक्स। ओके, ऐड कर लीजिए फोर एंड एट सिक्स, फोर्टीन का four one carry over and three two five one six and seven three ten का zero one carry over and seven, means इतना आ गया। और इसमें ऐड करेंगे कितना, two thousand seven hundred ninety seven, means two thousand seven hundred ninety seven add कर लेंगे, तो सेवन फोर इलेवन का one one carry over and ten four fourteen, fourteen का four one carry over and seventeen thirty thirteen and one fourteen का four one carry over and ये हो जाएगा थ्री और ये हो जाएगा सेवन, मीन्स ये आ गया आपको seven thousand three hundred forty four, sorry seventy three thousand four hundred forty forty one upon ये मिल गया आपको three thousand three hundred sixty four. तो इसमें मतलब कैलकुलेशन काफ़ी ज़्यादा है, तो आप एकदम ध्यान से करिएगा, थोड़ा सा कैलकुलेशन आपको फास्ट कर लेना चाहिए ताकि आप इसको आसानी से कर पाएँ। तो हमें निकालना है square root of twenty one whole two thousand seven hundred ninety seven upon three thousand three hundred sixty four. So इतना बराबर हो जाएगा ये square root, ऐसा बदल लेंगे हम इम्प्रॉपर fraction में, मीन्स ये हो जाएगा seven thousand three hundred sorry seventy three thousand four hundred forty one upon three thousand three hundred sixty four. So इसको हम अलग अलग कर लेंगे, मीन्स मिल जाएगा seven thousand seventy three thousand four hundred forty one whole upon Square root of three thousand three hundred sixty four. तो अब यहाँ पर क्या करना होगा कि हमें इसका निकालना है seven seventy three thousand four hundred forty one. तो यहाँ पर देखिए पेयर बना है, ये बना है और ये हो गया। तो यहाँ पर हम टू से कर लेंगे पहले, टू टू जब फोर और ये मिलेगा थ्री और ये हो जाएगा थर्टी फोर और ये ऐड करेंगे फोर मिल जाएगा। तो पहले अब एट से चला जाना चाहिए, अच्छा एट से ज़्यादा हो जाएगा तो सेवन से करेंगे हम। सेवन सेवन जा फोर्टी नाइन का nine, four carry over and seven four जा twenty eight and four thirty two, twenty eight and four thirty two. यहाँ पे हो जाएगा वन एंड फाइव, यहाँ मिल जाएगा आपको फाइव और फोर्टी वन आप यहाँ पे उतार लेंगे, ऐड कर लीजिएगा तो मिलेगा आपको fourteen and one fifteen fifty four और ये वन से जाएगा डेफिनेटली, वन से ले जाएंगे तो मिलेगा आपको फाइव हंड्रेड फोर्टी वन जो कैंसिल आउट हो जाएगा। मतलब कि टू मिला, सेवन मिला, वन मिला, है ना, टू सेवन एंड वन। तो ये हो गया आपको two seven one upon three thousand three hundred sixty four का निकाल लेंगे। यहाँ पर पेयर बन गया, ये बन गया। अब यहाँ पर जाएगा पहले आपका फाइव से, फाइव है जो ट्वेंटी फाइव, यहाँ पे आपका मिल गया एट, एट हंड्रेड सिक्सटी फोर। अब यहाँ पर जाएगा टेन हो गया, तो टेन हो गया तो अब ये जाएगा एट बार में, एट हंड्रेड सिक्सटी फोर का फोर होता है, सिक्स कैरी ओवर एंड जीरो है तो सिक्स ही हो जाएगा, सिक्सटी फोर हो जाएगा। एट वन जा एट कैंसिल आउट हो गया, मतलब पहली बार मिला फाइव, दूसरी बार एट, मीन्स फिफ्टी एट। अब यहाँ पर दोनों में कुछ कॉमन टर्म नहीं है तो बिल्कुल यही आपका आंसर हो गया, two hundred seventy one upon fifty eight is your answer. अब चलते हैं next means twelfth one. Okay, तो ट्वेल्थ आपका जो क्वेश्चन है वो है आपका thirty eight whole one upon twenty five, sorry eleven upon twenty five. तो यहाँ पर पहले हम बदल लेंगे इसको इम्प्रॉपर fraction में, तो ट्वेंटी फाइव एट जा होता है टू हंड्रेड, टू हंड्रेड का हो जाएगा zero, twenty carry over and twenty five three जा सेवेंटी फाइव, ट्वेंटी फाइव थ्री जा seventy five, seventy five and twenty ninety five, nine fifty plus eleven upon twenty five, add कर लेंगे मिलेगा हमें nine hundred sixty one upon twenty five. देखिए नाइन हंड्रेड सिक्सटी वन का भी हमने निकाला था, तो यहाँ पर अब डायरेक्टली हम कर लेंगे square root of, so square root of thirty eight whole eleven upon twenty five is equal to square root of nine hundred sixty one upon 25 and this is equal to square root of 961 whole upon square root of 25। यहाँ पर देखिए 961 का होता है 31 अपान ये होता है 5। This is your answer. Okay, तो बिल्कुल आप समझ रहे हैं यहाँ पे कैसे हो रहा है। चलिए चलते हैं अब next. Okay, question number 13 solve करते हैं। तो यहाँ पर क्वेश्चन है thirteenth, 23 whole 394 upon 729। यहाँ पर पहले क्या करना पड़ेगा, हमें इसको इम्प्रॉपर fraction में चेंज करना पड़ेगा। मीन्स, uh, 23 में मल्टीप्लाई करेंगे 729 से और इसको ऐड कर देंगे 394 में, 394 में और डिवाइड कर देंगे 729 से। अब ये जो बनेगा हमारा इम्प्रॉपर fraction आ जाएगा। तो यहाँ पर मल्टीप्लाई कर लेते हैं, 729 मल्टीप्लाई करना है 23 से, तो थ्री नाइन जा ट्वेंटी सेवन का सेवन, टू कैरी ओवर एंड थ्री टू जा सिक्स, सिक्स एंड टू एट एंड थ्री सेवन जा ट्वेंटी वन, टू नाइन जा एटीन का एट, वन कैरी ओवर एंड टू जा फोर, वन फाइव एंड टू सेवन जा फोर्टीन हो जाएगा सेवन और एट एट सिक्सटीन का six, one carry over and five one six one seven and two six हो जाएगा और ये वन हो जाएगा। ठीक है, अब यहाँ पर ऐड करेंगे हम 394 मीन्स 394 यहाँ ऐड कर लेंगे, सेवन फोर इलेवन का वन कैरी ओवर एंड ये हो जाएगा सेवनटीन का सेवन, नाइन सिक्स मतलब फिफ्टीन वन सिक्स सिक्सटीन हो जाएगा, सिक्सटीन का six, one carry over and, and यहाँ पे हो जाएगा इलेवन का one carry over and six one seven and one, one seven one six one, one seven one six one, तो मतलब ये आ जाएगा one seventeen thousand one hundred sixty one upon seven hundred twenty nine. Okay, तो अब यहाँ पर हम इसका निकालेंगे अलग अलग square root, तो मीन्स square root of निकालना हमें है twenty three whole three hundred ninety four whole upon seven hundred twenty nine. इसका square root निकालना है, इसका मतलब कि square root of इसका निकालना है, मतलब seventeen thousand one hundred sixty one upon seven hundred twenty nine का, और इसका हम अलग अलग सेपरेशन कर देंगे, means square root of one seventeen thousand one hundred sixty one upon square root of seven hundred twenty nine. तो यहाँ पर निकाल लेते हैं 17,161 का डिवीजन मेथड से, यहाँ पर हो जाएगा पेयर, वन से निकालते हैं पहले, वन वन जब वन हो जाएगा कैंसिल आउट हो जाएगा और सेवेंटी वन आएगा, यहाँ पर हो जाएगा टू। अब ये जाएगा एक्चुअली फोर से नहीं जा पाएगा, थ्री से जाएगा, तो थ्री प्लस थ्री, थ्री थ्री जा नाइन एंड थ्री टू जा सिक्स, मीन्स टू यहाँ बचेगा और टू सिक्स वन आएगा। अब यहाँ पर होगा ट्वेंटी सिक्स। अब ये लास्ट में आप जानते हैं एक से जाएगा, वन से जाएगा मतलब, तो वन से करेंगे तो टू सिक्स वन मिलेगा, यहाँ पर कैंसिल हो जाएगा। मीन्स पहली बार गया था वन से, दूसरी बार गया थ्री से एंड थर्ड टाइम्स गया वन से, मीन्स वन थर्टी वन का ये square root है, मीन्स वन थर्टी वन हो गया square root of this much upon seven twenty nine का आप जानते हैं ट्वेंटी सेवन होता है एक्चुअली। आप इसका निकाल भी सकते हैं यदि आपको नहीं आता तो। यहाँ पर बन रहा है और ये सेवन का करेंगे तो टू से करना पड़ेगा, two plus two, two two जो फोर और ये मिलेगा थ्री ट्वेंटी नाइन और ये हो जाएगा फोर एंड आई थिंक यहाँ पर जाएगा सेवन से, सेवन सेवन जा फोर्टी नाइन का nine, four carry over and seven four जा twenty eight and four thirty two cancel out हो गया, मतलब कि यहाँ पे ट्वेंटी सेवन आ गया, बिल्कुल ट्वेंटी सेवन यहाँ पे आ गया, तो हमारा आंसर हो जाएगा ये। लेकिन यहाँ पर इसको हम mixed fraction में भी चेंज कर सकते हैं, मीन्स इतना जो लिख सकते हैं, ट्वेंटी सेवन से डिवाइड कर दीजिए, मिलेगा आपको फोर कंप्लीट और twenty three upon twenty seven इतना मिल जाएगा and this is your answer. Okay, चलिए सॉल्व करते हैं नेक्स्ट फोर्टीन। फोर्टीन ये आपका है twenty one whole fifty one upon one six nine. पहले हम इसको improper fraction चेंज करते हैं, मीन्स वन सिक्सटी नाइन में मल्टीप्लाई करना पड़ेगा ट्वेंटी वन से, तो वन नाइन जा nine six one and two से करेंगे तो टू नाइन जा एटीन का one, one carry over and two six जा ट्वेल्व एंड वन थर्टीन का थ्री, वन कैरी ओवर एंड टू जा टू एंड थ्री, यहाँ से नाइन हो जाएगा और फोर्टीन का four, one carry over and three one two, इसमें four and five and three means मिल जाएगा आपको इतना। और ये फिफ्टी वन इसमें ऐड करना पड़ेगा, तो ये नाइन वन एट टेन हो जाएगा, जीरो हो जाएगा, four nine ten zero one carry over and हो जाएगा six and three thirty six, means यहाँ मिल जाएगा thirty six hundred upon one hundred sixty nine. तो हमें निकालना है square root of twenty one whole fifty one upon one hundred sixty nine का, तो इसी को ये तो इक्विवेलेंट है इसके, means thirty six hundred upon one hundred sixty nine means ये थर्टी सिक्स का होता है six, six and double zero का जीरो हो जाएगा अपान ये वन सिक्सटी नाइन का थर्टीन होता है। आप इसको डिवाइड करके जो है कन्वर्ट कर सकते हैं mixed fraction में, तो थर्टीन से डिवाइड करिए पहले, तो थर्टीन फोर जा फिफ्टी टू होता है, fifty two and eight carry eight मतलब बच गया रिमाइंडर एंड इतना मिल जाएगा, मतलब four whole eight upon thirteen हो जाएगा आपका mixed fraction में चेंज करने पर इसको, मतलब थर्टीन से डिवाइड कर दीजिएगा आपको mixed fraction में मिल जाएगा। ओके, तो ये हो गया आपका फोर्टीन्थ वन। अब चलते हैं Last one and that is a fifteenth X V and this is ten whole one fifty one upon two twenty five. So इसको हम पहले इम्प्रॉपर fraction चेंज करते हैं, तो मल्टीप्लाई कर दीजिए इसमें, तो 225 मल्टीप्लाई करेंगे 10 में तो मिल जाएगा आपको 2250 प्लस ऐड ऐड करना पड़ेगा आपको 151 अपान होल हो जाएगा ये 225। यहाँ पर ऐड करेंगे तो कितना मिलेगा वन फाइव जीरो और वन कितना हो जाएगा वन हो जाएगा, फाइव फाइव टेन का zero one carry over and one and two three and one four, फिर यहाँ पे टू हो जाएगा, two four zero one upon two two five, right. तो अब ये बन गया हमारा इतना, तो हमें निकालना है एक्चुअली ये square root of ten whole one fifty one upon two twenty five means ये हो जाएगा इतना two four zero one upon two twenty five. यहाँ पे अलग अलग सेपरेट कर लेंगे, टू ट्वेंटी सॉरी यहाँ पे हो जाएगा two four zero one square root whole upon square root of two twenty five. तो यहाँ पर आप जो है क्या कर लेंगे कि टू फोर जीरो वन का यहाँ पर बना लेंगे, ये बन गया, ये बन गया। तो यहाँ पर ट्वेंटी फोर का जो पेयर है यहाँ पर चला जाएगा आपको, फाइव से नहीं जा पाएगा, फोर से जाएगा, तो फोर प्लस फोर, फोर फोर जा सिक्सटीन और ये मिल जाएगा एट, फिर जीरो वन और ये फोर फोर एट हो जाएगा, फिर नाइन से चला जाएगा and this is nine nine eighty one का one, eight carry over and nine eight जा seventy two and eight eighty cancel हो गया, मतलब कि मिला आपको four and nine forty nine, means ऊपर मिल जाएगा forty nine upon two twenty five का आप जानते हैं फिफ्टीन होता है, तो फोर्टी नाइन और फिफ्टीन मिल गया। इसको आप mixed fraction में चेंज कर सकते हैं, फिफ्टीन से डिवाइड कर दीजिएगा, फिफ्टीन थ्री जा होता है फोर्टी फाइव और मिल जाएगा आपको four upon fifteen. This is your answer. Okay, तो यह जो क्वेश्चन है ये काफ़ी लेंदी है। यदि आपको आ, मैं हो सकता है कि इसको मैं पार्टीशन कर दिया होऊंगा, तो आप जिस क्वेश्चन को देखना चाहते हैं उस क्वेश्चन को जा करके आप देख सकते हैं। इस वीडियो को मैं फिफ्टीन पार्ट्स में मतलब डिवाइड कर दूंगा, जिससे कि आप उस पार्टिकुलर क्वेश्चन को देख पाएंगे जो आप देखना चाहते हैं। Okay, thank you so much for watching, bye.